दोस्तो आईपेल का हम सब लोग पेसबरी से इंतिजार तो करी रहे थे अब आईपेल जल्दी स्टार्ट होने वाले हैं तो बात करते हैं आईपेल और इसके स्पॉंसर से रिलेटेड न्यूज और फैक्ट्स की और साथ मैं बात करेंगे आईपेल और पीएसल के बीच कमपै करेंगे हमारे दो क्रिकेट लेजेंट्स के रिटार्यमेंट की सो वीडियो को लास तक चरूर देखेगा कीप वाचिंग फंट है क्या दो अगर्स 2020 को आईपेल के ट्वीटर हैंडिल से एक न्यूज आती है जिसमें यह कहा गया कि 19 सितंबर से आईपेल स्टार्ट होने जा दोस्तों क्रिकेट और आईपेल के फैंस के लिए यह बहुत खुजी की बात थी पर फिर वी तीन अगस से ही लोगों के अंदर आईपेल के स्पांसर वीओ को लेकर काफी आक्रोज दिखाए दिया दोस्तों इंडिया में बाइकॉट चाइना तो चली रहा है और वीओ एक चérieur सHE, लोगों का कहना था कि हमाइपेल के स्पांसर के रूप में बक्ने देखना चाहते और लोगों ने इसके लिए सोचल मीडिया पे काफी हैस्टेक्स चलाए काफी पोस्ट किये और पूरा सोचल मीडिया इन पोस्ट और हैस्टेक्स और मीम से भरा हुआ था यह कापी दिनों तक ऐसा ही चलता रहा और फिर फाइनली बीसी सी आई ने 19 ओगस्ट को IPL का नया स्पॉंसर ड्रीम 11 को अनौंस किया इस पर IPL के चियर मैं मिस्टर ब्रिजेस पतेल ने कहा कि कि ड्रीम 11 एक उभरता हुआ डिजिटल प्लाटफॉर्म है और हम ड्रीम 11 का IPL 2020 एडिशन के टाइटल स्पॉंसर के रूप में वैलकम करते हैं दोस्तों इस पर ड्रीम 11 के CEO & Co-founder Mr. Harzian ने कहा कि 2008 में IPL के सुरुवात के साथ ही हमें ड्रीम 11 का आइडिया मिला और हमें BCCI और IPL के साथ ये पार्टनर्शिप करने में बहुत ज़्यादा खुसी होगी और इस अपॉचुनिटी के लिए हम BCCI को ठेंक्यू कहना चाहेंगे तो दोस्तों IPL 2020 का टाइटल स्पॉंसर है ड्रीम 11 और हमें IPL का लोगो कुछ ऐसे देखने को मिलेगा अब वी वो IPL नहीं ड्रीम 11 आइपिल होगा दोस्तों अब बात करते हैं IPL और PSL के कमपैरिजन की दोस्तों अगर हम बात करें IPL की तो इसकी सुरुआट 2008 में होई थी और इसका फर्स्ट एडिशन 2008 में ही खेला गया था और अगर बात करें PSL की तो इसकी सुरुवात 2015 में हुई थी और इसका First Edition 2016 में खेला गया दोस्तो अगर हम बात करें इनकी Brand Value की तो IPL की Brand Value 2020 में 6.9 Billion US Dollar है और वहीं बात करें PSL की तो इसकी Brand Value 2020 में 330 Billion US Dollar है यानि की IPL की Brand Value PSL से लगबग 20 गुनाच जादा है दोस्तो IPL इंडिया में ही अलग-अलग जग़ों पे खेले जाते हैं पर पाकिस्तान सूपर लीग, UAE, अबुधावी, दुबई और अन्नी कंट्रीज में खेले जाते हैं पर 2020 का PSL पाकिस्तान में ही खेला जा रहा है दोस्तो अगर हम इन दोनों के Viewers की बात करें तो PSL को हर साल 160 मिलियन लोग देखते हैं अगर हम इन दोनों में मैचों की बात करें तो IPL में 60 मैच लगबग 45 दिनों में खेले जाते हैं और वहीं अगर PSL की बात करें तो वहाँ पर 34 मैच लगबग 30 दिनों पर खेले जाते हैं इन दोनों के प्राइज मनी की बात करें तो 2020 में IPL की प्राइज मनी लगबग 7.2 मिलियन US डॉलर है और अगर हम बात करें PSL की तो इसकी प्राइज मनी लगबग 1 मिलियन US डॉलर है मतलब की IPL की प्राइज मनी PSL से 7 गुना ज़ादा है दोस्तो IPL में जो विनर या चैंपियन टीम होती है उसे लगबग 2.9 मिलियन डॉलर मिलते हैं और वहीं पाकिस्तान सुपर लीक्स की बात करें तो वहाँ पे विनर टीम को एप्रॉक्स 5 लग डॉलर मिलते हैं और अगर हम बात करें रणर अप यानि की सेकंड विनर टीम को IPL में 1.8 मिलियन डॉलर मिलते हैं और वहीं PSL में रणर अप टीम को सिर्फ 2 लाग डॉलर मिलते हैं अगर हम ये भी कहें कि PSL IPL से 8 साल बात शुरू हुआ तो भी PSL के फर्स्ट सेशन में 5 आइकन प्लेयर्स में से सिर्फ 2 आइकन प्लेयर्स पाकिस्तानी थें और वहीं अगर हम IPL की बात करें तो लगातार दो सेशन में 2008 और 2009 में सारे आइकन प्लेयर्स इंडियन सी थे अगर हम प्लेयर एक्स्पीरियन्स की बात करें तो ब्रेट होग जो कि ऑस्ट्रेलिया ही स्पीनर है जो PSL और IPL दोनों में खेल चुके हैं उन्होंने ट्वीट करते हुए यह बताया कि मैं दोनों को 10 में से 9 अंक देना चाहूंगा भले ही PSL थोड़ा लेट फेमस हुआ है पर IPL के व्यूवर वर्ड वाइड जादा है मतलब IPL जादा फेमस है दोस्तो PSL IPL से बहुत जादा पीछे है और इन फैक्ट के आदार पर हम कह सकते हैं कि IPL जादा पॉपलर है और जादा बेटर है PSL से और उन वेबसाइट और उन लोगों से कहना चाहूंगा जो PSL को जादा बेटर बताते हैं आप पहले फैक्ट को चेक कर लीजिए दोस्तों ऐसे ही जानते हैं IPL के बारे में और भी अमेजिंग फैक्ट बने रही ये वीडियो में दोस्तों कि आपको पता है कि IPL का पहला ओवर प्रवीन कुमार ने डाला था और दोस्तों प्रवीन कुमार एक ऐसे बॉलर है जिन्होंने सबसे ज़्यादा मैडन ओवर्स भी डाले हैं IPL में CS के एक ऐसी टीम है जिसने आज तक कभी भी अपना कैप्टन चेंज नहीं किया बात करें IPL के हैट्रिक्स की तो सबसे ज़्यादा है ट्रिक्स अमिद मिश्रा के नाम है क्या आपको पता है कि IPL की हिस्ट्री में सबसे पहले औरेंज कैप विनर सचिन तैंदूल कर थे IPL में सबसे ज़्यादा सिक्सिस मानने का रिकॉर्ड क्रिस गेल के नाम है जिन्होंने 125 मैच में लगबग 326 सिक्सिस मारे हैं और दोस्तों क्रिस गेल सबसे ज़्यादा बार मैन आप दे मैच भी जीच चुके हैं किंग्स 11 पंजाब एक ऐसी टीम है जिन्होंने IPL के हर शेशन में अपना कैप्टन चेंज किया है IPL की हिस्ट्री में अभी तक सबसे ज़्यादा विकेट टेकर का रिकॉर्ड लथिस मलिंगा के पास है इन्होंने अभी तक 170 विकेट्स ली हैं सचिन तेंदुलकर एंड विराट कोली ऐसे दो इंडियन प्लेयर हैं जिन्होंने मोस्ट वैल्यविल प्लेयर का हवार्ड जीता है RCB एक मात्र ऐसी टीम है जिसके पास हाइएस्ट एंड लोएस्ट स्कोर का रिकॉर्ड है हाइस्ट स्कोर 263 और लोएस्ट स्कोर 49 IPL की हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा चौके लगाने का रिकॉर्ड अभी तक शिकर दवन के पास है इन्होंने अभी तक 524 चौके लगाए हैं MS धोनी एक मात्र ऐसे कैप्टन है जिन्होंने IPL में 8 वार फाइनल खेला है तो ये थे IPL के कुछ फैक्ट्स और रिकॉर्ड कुछ रिकॉर्ड इस बार और बनेंगे फिर अब इनके बारे में आगे जानें दोस्तों 15 और अगस्ट को MS धोनी ने इंस्टाग्राम में एक वीडियो पोस्ट करते हुए ये कहा कि Thanks a lot for your love and support और साम को 7 बच कर 29 मिनट से मुझे रिटायर समझा जाए ऐसा कहते हुए उन्होंने अपने रिटायमेंट की खोशना की इसी के दो दिन बाद 17 और अगस्ट को सुरेश जायना ने भी अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से एक वीडियो पोस्ट करते हुए अपने रिटायमेंट की घोशना की दोस्तों माही और रेना के बारे में आप मुझसे जादा जानते होंगे पर महेंदर सिंग धोनी एक ऐसा नाम है जो लाकों लोगों के दिलों में बसता है इन दोनों लेजेंट को किर्केर हिस्टी में हमेशा याद रखा जाएगा और आगे भी हमेंने IPL में खेलते हुए देखेंगे इन दोनों की इस स्पृट के लिए एक बार दिल से सल्यूट और अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक और शेर कीजिए और अगर आपके कुछ अंसलजे सवाल हो तो मुझे आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करके पूछ सकते हैं या फिर कॉमेंट में भी पूछ सकते हैं वीडियो यहां तक देखने के लिए धन्यवाद